महिलाओं पर कमेंट करना पड़ा भारी मंचलों की पिटाई का वीडियो वाइरल सरयाम लोगों ने लड़कों की निकाली दबंग गई उत्तर प्रदीश की आजमगड से एक मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है मारपीट की घटना एहरोला थाना अंतरगत मधुपुर गाउं में छट पूजा की समापती की दौरान की है मिली जानकारी के अनुसार दो पक्ष आपस में भिड़ गए विवाद मारपीट तक पहुँच गए इस मामले पर SP सिटी शेलेंदर लाल ने बताया कि 6 लड़कों को गिरफतार कर मजिस्टेट के सामने पेश किया गया है आपको पता दें कि इस मामले में पुलिस ने 6 लड़कों को गिरफतार किया है और उनसे पूस्ताज भी की जा रही है घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची थी और दोनों पक्षों को ठाने लेकर आई थी इस लड़ाई में कई लोग घायल भी हो गये थे जिन्हें सरकारी अस्कताल में इलाज के लिए भेजा गया इस विवाद के असली वज़ा है महिलाओं और लड़कियों पर असली कमेंट करना पुलिस ने बताया कि छटपूजा में दो पक्ष आपस में भीड़ गए कुछ लड़के आने जाने वाली लड़कियों और महिलाओं पर भद्दे कमेंट कर रहे थे जिस पर दूसरे पक्ष ने विरोध जताया और देखते ही देखते मामला मारपीट तक पहुँच गया मौके पर मौजूद किसी ने इस घटना की वीडियो बना कर सोशल मीडिया पर वाइरल कर दी वही पुलिस का कहना है कि इस मामले की कमभीरता से जांच की जा रही है जांच के हिसाब से ही आगे की कारवाई की जाएगी लेकिन लड़की और महिलाओं पर भद्दे कमेंट करने वालों की इस पिटाई का वीडियो दे सोशल मीडिया पर लोग इसे बिलकुल सही बता रहे हैं महिलाओं पर कमेंट करने वालों के साथ ऐसा ही होना चाहिए जैसे कमेंट करते वे दिखाई दे रहे हैं फिलाल इस मुद्दे पर आपकी क्यार आया है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और इसी तरह कि तमाम खबरों वीडियो को देखने के लिए हमारे योट्व चैनल को सब्सक्राइब कीच व्योरो रिपोर्ट निउस वन इंडिया